ocn network में आपका स्वागत है। अगले महीने यानी मई के पहले सप्ताह में या दूसरे सप्ताह में कुछ ऐसा घटने वाला है जो आम आदमी पार्टी के नेताओं के लिए अब तक का सबसे बड़ा आघात साबित हो सकता है। और ये क्या आघात होगा, जो सूचनाएं मिल रही हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी ये मामला आया था, इसके अलावा हाई कोर्ट में भी ये मामला आ चुका है। और अब ईडी के जो सूत्र हैं वो ये बता रहे हैं कि वो अब इसके लिए तैयार है। तैयारी किस बात की है? तैयारी ये है कि आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं, अधिकांश नेता, वो भी ठिकाने लगने जा रहे हैं और आम आदमी पार्टी भी ठिकाने लगने जा रही है। कई वीडियो में मैंने ये बात कही थी, इसके इंडिकेशन दिए थे कि ये लोग जो, जो महत्वाकांक्षियों का जो एक अड्डा बन गई है पार्टी, और जिसको ये लग रहा था कि हम तमाम तरह के शॉर्टकट्स अपना करके और तमाम मर्यादाओं को, नैतिकता को, जो मानदंड होते हैं उनको ताक पर रख करके और हम वहां तक पहुंच जाएंगे जहां पहुंचने में पॉलिटिकल पार्टियों को भी और उसके नेताओं को भी एक पूरा काल खंड लग जाता है। इसके लिए इन लोगों ने जो जो हथकंडे अपनाए हैं, जिस तरीके से घोटाले और भ्रष्टाचार करने शुरू किए, उसी का नतीजा है कि आज ये पार्टी अपने अंत काल के बिल्कुल मुहाने पर खड़ी है। और जो संकेत मिल रहे हैं ईडी की तरफ से, ईडी के ऑफिशियल्स की तरफ से, ईडी के एक बहुत जिम्मेदार अधिकारी ने इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत करते हुए ये स्वीकार कर लिया है कि हाई कोर्ट ने जो कुछ कहा था और सुप्रीम कोर्ट की पीठ ने जो कहा था, उसके आलोक में, उसके मद्देनजर अब हम आम आदमी पार्टी को भी शराब घोटाला केस में एक पार्टी बनाने जा रहे हैं, आरोपी बनाने जा रहे हैं। और अगर ऐसा होता है तो आप ये तय मान लीजिए कि आम आदमी पार्टी के खाते भी सील होंगे, आम आदमी पार्टी का दफ्तर भी सील होगा, आम आदमी पार्टी की संपत्ति भी जब्त की जाएगी। और अभी तो ये अरविंद केजरीवाल की जो डायबिटीज है, जो ब्लड शुगर है, उसको लेकर के ही हल्ला काटते दिखाई दिए पिछले 10-12 दिनों में। पर बहुत जल्दी आपको, मुझे लगता है कि 10 मई के आसपास, 10 मई से पहले या 10 मई के तुरंत बाद जो एक चार्ज शीट तैयार हो रही है ईडी के द्वारा, जिसमें अरविंद केजरीवाल मुख्य साजिशकर्ता के तौर पर होंगे, के कविता जो हैदराबाद से गिरफ्तार की गई थी, वो इनकी सह षड्यंत्रकारी के तौर पर उसका नाम आएगा। इसके अलावा चनप्रीत सिंह जो गोवा से गिरफ्तार किए गए, दिल्ली के रहने वाले हैं, गोवा में इनके ही हाथों करीब 48 करोड़ रुपया बांटा गया था, जो हवाला के जरिए उन्होंने कलेक्ट किया था साउथ के ग्रुप से, वो भी आरोपी बनाए जाएंगे। इसके अलावा भी 3-4 और लोग आरोपी बनाए जा रहे हैं और ये चार्जशीट 10 मई के आसपास पेश कर दी जाएगी अदालत में। इसमें आम आदमी पार्टी को भी एक एक्यूज के तौर पर, आरोपी के तौर पर शामिल करने की तैयारी की जा रही है। और अगर ये हो गया तो ये पार्टी जितनी तेजी से ऊपर गई थी उतनी ही तेजी से इसका पतन होने वाला है। जो जानकारी मिल रही है, चार्जशीट तैयार है, लगभग फाइनल स्टेज में है। 15 मई से पहले पहले इसको दाखिल किया जाना है। और 15 मई की तारीख क्यों बताई जा रही है?
क्योंकि के कविता को 15 मार्च को हैदराबाद से गिरफ्तार किया गया था, जो साउथ ग्रुप को रिप्रेजेंट करती हैं, एमएलसी हैं वहां की, और केसीआर जो तेलंगाना के मुख्यमंत्री रहे हैं उनकी बेटी भी हैं। के कविता को ईडी वहां से गिरफ्तार करके लाई थी और उसके बाद ये तिहाड़ में आराम फरमा रही हैं, अरविंद केजरीवाल की तरह, मनीष सिसोदिया की तरह और दूसरे अभियुक्तों की तरह। इनको गिरफ्तार किए 15 मई को 60 दिन पूरे होंगे और ईडी चाहती है कि 60 दिन की जो अवधि होती है उसके अंदर ही चार्जशीट अदालत में पेश कर दी जाए। अरविंद केजरीवाल 21 मार्च को गिरफ्तार किए गए थे, चनप्रीत सिंह 15 अप्रैल को गिरफ्तार किए गए थे और कुछ और अभी गिरफ्तार किए जाने हैं जिनके नाम अरविंद केजरीवाल ने लिए थे कि विजय नायर जो है वो तो आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था, मेरे से तो उसका कुछ खास लेना देना था नहीं। और इन दोनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दो और नाम ले दिए थे, एक दुर्गेश पाठक का और एक जो राघव चड्ढा आजकल लंदन में भागे हुए हैं तो वापस नहीं आ रहे हैं। उनमें से एक दुर्गेश पाठक को और जो अरविंद केजरीवाल के पीए रहे हैं, जिनको अभी हाल ही में डिसमिस किया गया है, बर्खास्त किया गया है, टर्मिनेट कह सकते हैं, विभव कुमार, इन दोनों को बुला करके पिछले हफ्ते ईडी पूछताछ कर चुकी है, वही गोवा वाले कांड के सिलसिले में ही। तो अभी कुछ और गिरफ्तारियां होनी है, यानी आतिशी का भी नंबर है, सौरभ भारद्वाज का भी, राघव चड्ढा का भी, दुर्गेश पाठक का भी और अरविंद केजरीवाल के पीए रहे विभव कुमार का भी। अभी कई गिरफ्तारियां होनी है। कुछ ऐसे नाम भी अभी और सामने आ सकते हैं जिनके बारे में अभी चर्चाएं भी नहीं हैं और हम लोग अभी जानते भी नहीं हैं। एक्चुअल में अक्टूबर 2023 में जब इस पूरे केस की सुनवाई चल रही थी और अरविंद केजरीवाल समन पर समन भेजे जाने के बावजूद ईडी के दफ्तर नहीं पहुंच रहे थे और सारे समन को अवैध बता करके पूछ रहे थे कि साहब किस हैसियत से मुझे बुला रहे हैं, आरोपी के तौर पर, गवाह के तौर पर, मुख्यमंत्री के तौर पर, आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर, किस तौर पर बुला रहे हैं। तो उस समय ही सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच थी जिसमें जस्टिस संजीव खन्ना और एस वी भट्टी साहब थे, उन्होंने ईडी से ये पूछा था कि आप कह रहे हैं कि साहब ये जो शराब घोटाला है, जो नई आबकारी नीति बनाई गई थी, इसकी लाभार्थी आम आदमी पार्टी भी है। और आम आदमी पार्टी ने इससे जो 100 करोड़ रुपया पकड़ा गया है रिश्वत का साउथ ग्रुप से, वो गोवा के चुनाव में खर्च किया गया है। पंजाब का भी नाम आ रहा था उस समय, उसके बाद पंजाब का नाम तो नहीं आया, लेकिन वो पैसा कहीं और भी लगाया गया। हो सकता है विदेश भेज दिया गया हो, हो सकता है यहाँ कहीं खुर्द-बुर्द किया गया हो। तो ये कहा गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि अगर आम आदमी पार्टी भी लाभार्थी है, तो इस मामले में आम आदमी पार्टी को आप एक्यूज क्यों नहीं बना रहे, आरोपी क्यों नहीं बना रहे? और चार्जशीट में उसका भी नाम आना चाहिए। तो उसके बाद जो एएसजी थे राजू साहब, उन्होंने ये कहा था, और ये बाद में आपको ध्यान होगा, पीएमएलए कोर्ट में भी उनका ये बयान आया था कि साहब हम बनाना तो चाहते हैं आम आदमी पार्टी को एक्यूज, आरोपी तो बनाना चाहते हैं, लेकिन एक समस्या हमारे सामने है, समस्या भी इससे भी ज़्यादा धर्म संकट है। वो ये है कि इस समय चुनाव की प्रक्रिया चल रही है और चुनाव की प्रक्रिया के बीच में अगर हम आम आदमी पार्टी को एक्यूज बनाते हैं, उसके खाते सील करते हैं, उसकी संपत्ति जब्त करते हैं, तो हल्ला काटा जाएगा, शोर मचाया जाएगा कि देखो पहले तो अरविंद केजरीवाल को उठा करके अंदर कर दिया गया और दूसरे लोगों को अंदर कर दिया गया, और ये लोग लगातार हल्ला काट ही रहे हैं कि साहब मोदी जी ने इसलिए अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करवा करके अंदर करा दिया क्योंकि वो अरविंद केजरीवाल से बड़े डरे हुए हैं, उनकी लोकप्रियता से, उनके कद से। और अगर पूरे देश में नरेंद्र मोदी को किसी से डर लगता है तो वो अरविंद केजरीवाल। अब अगर हमने ये कार्रवाई कर दी तो फिर ये कहा जाएगा कि देखो चुनाव के बीच में आम आदमी पार्टी के खाते भी सील कर दिए, तो अब ये खर्चे कहाँ से करेंगे? तो उन्होंने कहा कि हमारे सामने दोहरा संकट है। संकट ये भी है कि जब तक हम ये जब्ती की कार्रवाई नहीं करेंगे, यानी खाते सील नहीं करेंगे, और दूसरी जो संपत्ति है आम आदमी पार्टी की उसको हम सीज नहीं करेंगे, तब तक हम ये साबित भी नहीं कर पाएंगे कि हमारे पास ये सबूत है। जो कुछ ये कर्मकांड हुआ है, 100 करोड़ का हो या 338 करोड़ का हो, सुप्रीम कोर्ट ने तो 338 करोड़ रुपया ऑन रिकॉर्ड ले लिया था कि ये मनी ट्रेल दिखाई दे रहा है।
तो अब सवाल ये है कि किस धारा के तहत ये कार्रवाई हो, यानी आम आदमी पार्टी को किस कानून के तहत, कानून की किस धारा के तहत एक्यूज बनाया जाए। क्योंकि आमतौर पर एक ये धारणा है कि साहब जो कंपनियाँ होती हैं वो तो कारोबार के लिए बनाई जाती हैं और जो पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं ये जनसेवा के लिए बनाई जाती हैं, और पॉलिटिकल पार्टियों को जो डोनेशन भी मिलता है या जिस तरह के ये पिछले दिनों चुनावी बॉन्ड वगैरह को लेकर के तमाम हल्ले कटे हैं, तो उस तरीके का पैसा भी मिलता है, तो उनको कई तरह की छूट होती है। वो रिटर्न दाखिल नहीं, एज सच इनकम टैक्स नहीं देते, लेकिन रिटर्न दाखिल करते हैं। तो इसमें ये एक संकट आ रहा था कि किस कानून के तहत, किस धारा के तहत ये सब किया जाए। तो जब हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही थी इस पूरे मामले की, तो हाई कोर्ट ने भी ये माना था कि जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत राजनीतिक दल की परिभाषा एसोसिएशन ऑफ इंडिविजुअल्स होती है, और जो मनी लॉन्ड्रिंग की धारा 70 है उसके तहत कंपनी की परिभाषा भी लोगों का समूह ही है। तो आम आदमी पार्टी भी एक कंपनी की तरह ही काम करती हुई देखी गई। तो हाई कोर्ट ने ये मान लिया जब, तो इसे जो है पीएमएलए एक्ट की धारा 70 के तहत कंपनी के रूप में अब ईडी देख रही है, और इसी धारा के तहत चार्जशीट तैयार की जा रही है और चार्जशीट पेश करने की जो औपचारिकता होती है उससे पहले जो भी विधि विशेषज्ञ हैं, कानून के जानकार हैं, ठोक बजा करके उनसे अब जो चार्जशीट पेश की गई है उसको ईडी के अधिकारी दिखवा रहे हैं, पड़ताल करवा रहे हैं। इसका मतलब ये है, और इस पर अभिषेक मनु सिंघवी की भी एक प्रतिक्रिया इधर मीडिया में देखने को मिल रही है, कपिल सिब्बल की भी देखने को मिल रही है। मतलब जो इनके लिए पेश होते रहे हैं अलग-अलग कोर्ट में, उनके पेट का भी पानी ढीला होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो अभिषेक मनु सिंघवी हैं, उन्होंने ईडी के जो इरादे हैं, इरादे शब्द का इस्तेमाल किया उन्होंने, उस पर सवाल खड़ा किया और कहा कि साहब इसका मकसद तो ये है कि आम आदमी पार्टी को ही ख़त्म करने की तैयारी की जा रही है, उसकी जो है एक साजिश रची जा रही है। और इसके बाद तो जो पार्टियां हैं, जो राजनीतिक दल हैं, उनको भी कंपनी की तरह ट्रीट किया जाने लगेगा। कंपनी कारोबार के लिए बनाई जाती है, राजनीतिक पार्टियां सेवा के लिए बनाई जाती है, बिजनेस की तरह अब पॉलिटिकल पार्टियों के भी ऑडिट होने शुरू हो जाएंगे। इस तरह की बातें अभिषेक मनु सिंघवी ने कही है। कपिल सिब्बल ने क्या कहा? कपिल सिब्बल ने तो जो पीएमएलए एक्ट की धारा सत्तर है, उसी का बेजा इस्तेमाल करने की बात कही कि साहब ये तो धारा सत्तर का गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है। इसका मतलब क्या है? जिस तरह के रिएक्शन कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी के आए हैं, अभी तो बात यह है कि सूचना का पास जुलाई से लट्ठम लट्ठा, मतलब अभी केवल अंदरूनी जो तैयारियां हो रही हैं आम आदमी पार्टी को भी एक पार्टी बनाने की, उसकी खबरें जो छन करके आ रही हैं, उसके आधार पर हम ये बता रहे हैं कि अब आम आदमी पार्टी पर भी शिकंजा कसा जाने वाला है। और केवल केजरीवाल ही नहीं, इनके संगी साथियों ही नहीं, आम आदमी पार्टी के भी अस्तित्व पर एक बड़ा संकट गहराता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इनकी प्रतिक्रियाएं ये बताती हैं कि हड़कंप मचा हुआ है, न केवल इनकी लीगल टीम में बल्कि पूरी पॉलिटिकल पार्टी में। आम आदमी पार्टी के कई नेता तो इस समय तिहाड़ में हैं, तिहाड़ की रोटियां खा रहे हैं। अरविंद केजरीवाल अभी खुश नसीब हैं कि घर से बन करके जा रही हैं, पर बाकी तो वहीं की रोटियां खाने के लिए अभिशप्त है। तो अब बात यह है, अभी आपको याद होगा एक इंटरव्यू एशिया नेट न्यूज़ ने किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का। तो उसमें एक सवाल जब उनसे पूछा गया तो नरेंद्र मोदी ने एक बहुत बढ़िया बात कही। उन्होंने कहा कि साहब ये जो ट्रेन में टिकट चेकर होता है, वो टिकट चेक क्यों करता है और उस पर लोग सवाल क्यों नहीं उठाते कि भाई क्यों टिकट चेक कर रहे हो, हमारी ईमानदारी पर शक है क्या आपको? उन्होंने कहा कि टिकट चेकर की नियुक्ति ही टिकट चेक करने की होती है। इसी तरीके से अगर आपने ईडी बना रखी है, सी सीबीआई बना रखी है, IT बना रखी है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बना रखा है, तो उनका काम क्या है?
भाई ED, CBI, income tax department, ये मोदी सरकार ने तो बनाई नहीं 2014 में आकर के, ये तो पहले से ही काम कर रही हैं और पहले भी गिरफ्तारियां हुई हैं, पहले भी जब्तियां हुई हैं, कार्रवाइयां हुई हैं। और उन्होंने एक आंकड़ा भी दिया था एक और इंटरव्यू में, बताया था कि 2004 और 2014 के बीच में केवल 5000 करोड़ की जो कैश थी वो बरामद की थी 10 साल में ईडी ने। और इनके ऑफिस संभालने के बाद, सत्ता में आने के बाद 1 लाख करोड़ से ज़्यादा का तो कैश और संपत्ति ही जब्त कर चुकी है ईडी। एक आंकड़ा उन्होंने और दिया था, उन्होंने कहा था कि साहब जितने लोगों पर भ्रष्टाचार के केस दर्ज हुए हैं 2014 के बाद अब तक 10 सालों में, इनमें केवल 3% पॉलिटिकल पार्टियों से संबंधित लोग हैं। 97% ऐसे लोगों के खिलाफ केस दर्ज किए गए हैं और कार्रवाई की गई है जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड है ही नहीं। उस पर तो कोई हल्ला नहीं मचाता। कोई अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो जाता है, पार्थ चटर्जी गिरफ्तार हो जाता है, या अनिल देशमुख और नवाब मलिक गिरफ्तार हो जाते हैं तो बड़ा हल्ला मचाते हैं ये लोग, पूरे मीडिया से पूरे देश का सिर पर उठा लेते हैं। तो ये सारी चीजें जितने डेवलपमेंट इस समय चल रहे हैं, जो प्रधानमंत्री ने कहा कि अगर ईडी कार्रवाई ना करे तब उसकी नीयत पर सवाल खड़ा किया जाए कि भाई जिस काम के लिए इसको बनाया गया है वो काम नहीं कर रही है, तब तो समझ में आता है, जस्टिफिकेशन है। लेकिन वो जिस काम के लिए बनी है और वो कार्रवाई कर रही है और उस पर सवाल खड़े किए जाते हैं, ये तो बड़ा अजीब सा मजाक हो रहा है इस देश में। और जो जानकारी मैंने दी है ये सौ फीसदी सही है। आप अगले 15 दिन के भीतर, ज़्यादा से ज़्यादा 20 दिन के भीतर ये देखेंगे कि आम आदमी पार्टी के बैंक खाते भी सीज होंगे, इसकी संपत्तियां भी सीज होगी और आम आदमी पार्टी को ईडी एक एक्यूज के तौर पर चार्ज शीट में अरविंद केजरीवाल के साथ ही रखेगी। कुछ दूसरे लोग उसमें होंगे, के कविता से लेकर के चनप्रीत और कुछ और चेहरे। और उसके बाद आप अंदाजा लगाइए कि अरविंद केजरीवाल और इनकी पार्टी का क्या होगा।
अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।